तो कैसे हैं आप लोग? फ्रेंड, आज हम बात करने वाले हैं ISRO NRSC रिक्वायरमेंट 2023। फ्रेंड, वैकेंसी जो देख सकते हैं फ्रेंड यहाँ पे कि इसरो में फ्रेंड फिर से एक नया वैकेंसी फ्रेंड निकल के आया हुआ है। यहाँ पे नेशनल रिमोट सेंसिंग सेंटर के लिए देख सकते हैं वैकेंसी जो फ्रेंड निकल के आया है। यहाँ पे पोस्ट नेम आप देख सकते हैं बी। उसके बाद स्टार्टिंग डेट जो है फ्रेंड यहाँ पे आपका 9 दिसंबर 2023 से स्टार्ट होने वाला है। 9 दिसंबर 2023 से फ्रेंड स्टार्ट हो चुका है और यहाँ पे लास्ट डेट है जो फ्रेंड 31 दिसंबर 2023 तक आप फॉर्म को भर सकते हैं। फीस वगैरह पेमेंट करने का भी इकतीस दिसंबर है। एग्जाम डेट आपको जल्दी देखने के लिए मिलेगा, जो भी डेट क्लियर नहीं किया किया गया है। और यहाँ पे फ्रेंड जनरल ईडब्ल्यूएस के लिए अगर फीस की बात करें तो यहाँ पे पाँच सौ रुपये चार्ज है। S C S T P H candidate के लिए पाँच सौ रुपये चार्ज है। फीमेल कैंडिडेट का यहाँ पे फ्रेंड पाँच सौ रुपये चार्ज है। सभी कैटेगरी में फ्रेंड आपको पाँच सौ रुपये चार्ज लगता है। बट फ्रेंड यहाँ पे एक ट्विस्ट ये है कि देख सकते हैं यहाँ पे after CBT exam full amount will be refund for S C S T P H candidate women candidate. तो फ्रेंड यहाँ पे एक चीज बताया गया है कि इसमें देख सकते हैं, अच्छी बात यह है फ्रेंड कि आपका फ्रेंड फॉर्म भरने के लिए पाँच सौ रुपये एग्जाम फीस लिया जा रहा है S C S T P H candidate और फीमेल कैंडिडेट का। बट अगर आप जो कि एग्जाम क्लियर करते हैं after CBT exam full, अगर आप जो कि एग्जाम फुल करते हैं amount after CBT exam friend आप दे देते हैं तो उसके बाद जो आपका फुल अमाउंट है फ्रेंड वो आपको रिफंड कर दिया जाता है सरकार के द्वारा। तो देख सकते हैं फ्रेंड जो आपका जो फुल अमाउंट होगा, जैसे आपका पाँच सौ रुपये चार्ज लगता है फॉर्म भरने का, तो वो फ्रेंड बाद में आपको रिटर्न कर दिया जाता है जब अगर आप एग्जाम कलेक्ट करते हैं तब जाकर फ्रेंड। तो ये फ्रेंड इसमें अच्छी बात है, प्लस पॉइंट ही देख सकते हैं आप जो कि इसरो में फ्रेंड जो कि एनसीआरएससी के लिए वैकेंसी है फ्रेंड, इसमें आपका एग्जाम का जो कि आपका जो भी अमाउंट अभी फॉर्म भरने के समय लगेगा वो आपको फुल रिफंड कर देगा। तो ये चीज़ फ्रेंड आप ध्यान में रखेंगे। जो फ्रेंड इसमें क्वालिफिकेशन लगने वाला है, चलिए उसके ऊपर में मैं बात कर लेता हूँ। ऑल ओवर इंडिया से कहीं से भी आप आते हैं फ्रेंड तो इजीली फॉर्म को भर सकते हैं। इकतीस दिसंबर दो हज़ार तेईस से फ्रेंड आपका एज कलेक्ट किया जाएगा। मिनिमम अठारह साल चाहिए और मैक्सिमम पैंतीस साल तक आप फॉर्म को भर सकते हैं। एस सी कैंडिडेट को अपर एज छूट मिला जाएगा, जो भी friend ISRO candidate NRC NRSC की तरफ से जो कि रिलीज करते हैं। और इसमें टोटल पोस्ट आपको चौवन देखने के लिए फ्रेंड मिलता है। ज्यादा इसमें फ्रेंड पोस्ट नहीं दिया गया है, बट ऑल ओवर इंडिया से कहीं से भी आप आते हैं तो फॉर्म को भर सकते हैं। पोस्ट नेम फ्रेंड आप यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड। उसके बाद आपका जो फ्रेंड पोस्ट जो कि ग्रेड वाइज आपका वैकेंसी है फ्रेंड वो यहाँ पे देख सकते हैं। डेस्कटॉप ऑपरेटर के लिए दो पोस्ट है, यहाँ पे इस तरह से फोटोग्राफी के लिए दो पोस्ट है। तो ऐसे से फ्रेंड यहाँ पे आपको पोस्ट देखने के लिए मिलता है। और जो फ्रेंड मिनिमम क्वालिफिकेशन इसमें मांगा गया, यहाँ पे फ्रेंड देख सकते हैं अगर आप टेन पास आउट हैं प्लस आपने आईटीआई किया हुआ है एनसीवीटी से तो आप कैंडिडेट फॉर्म यहाँ पे भर सकते हैं, चाहे वो किसी भी बोर्ड से किसी भी यूनिवर्सिटी से किया हुआ है, बट आपका जो कि ten plus ITI NCVT से अगर आपने पास किया हो तब जाकर के आप फॉर्म को यहाँ पे भर सकते हैं। तो फ्रेंड ये अच्छी खासी फ्रेंड इसरो में वैकेंसी है आप सभी के लिए। फ्रेंड आप सभी को जरूर फॉर्म को भरना चाहिए। वैसे सब कैंडिडेट जो आईटीआई कर लिए अच्छी खासी फ्रेंड, और आपका जो कि S C S T female candidate का अमाउंट भी यहाँ पे फ्रेंड रिटर्न आ जाता है। तो चलिए फ्रेंड बात करते हैं कैसे आप फॉर्म को फिल करेंगे स्टेप बाय स्टेप। फॉर्म को फिल करने के लिए फ्रेंड आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर फ्रेंड आ जाना है। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, सिंपली क्लिक करके फ्रेंड आ जाएंगे। यहाँ से फ्रेंड आप जो कि नोटिफिकेशन एडवर्टाइजमेंट आप सारा चीज को यहाँ से चेक कर सकते हैं, आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। सबसे पहले फ्रेंड देख सकते हैं फॉर्म भरने के लिए फ्रेंड आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करेंगे आपके सामने नया फॉर्म खुल के फ्रेंड आ जाएगा। कुछ इस तरह से फ्रेंड आपको यहाँ पे फॉर्म देखने के लिए मिलता है। यहाँ से फ्रेंड सबसे पहले आपको पोस्ट सेलेक्ट कर लेना है, किस पोस्ट पे आप फॉर्म को भरना चाहते हैं। जो भी पोस्ट पे फ्रेंड फॉर्म को आपको भरना है वहां से सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपका यहाँ पे पोस्ट कोड देखने के लिए मिल जाता है। कैंडिडेट का फ्रेंड यहाँ पे फुल नाम टाइप करेंगे।
उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे कैंडिडेट का मोबाइल नंबर फिल करेंगे, कंफर्म मोबाइल नंबर को यहाँ पे फिल करेंगे, अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर है तो दे सकते हैं, नहीं तो छोड़ देंगे। कैंडिडेट का फ्रेंड यहाँ पे ईमेल आईडी को फिल करेंगे, कंफर्म ईमेल आईडी को करेंगे, जनरेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे। उसके बाद फ्रेंड ओटीपी आएगा, वेरिफिकेशन करेंगे, जनरेट ओटीपी पे फ्रेंड क्लिक करेंगे। इस तरह से आपको यहाँ पे कैप्चा वेरिफिकेशन करना है। सिंपली यहाँ पे आपको सबमिट पे क्लिक करेंगे कैप्चा को डालने के बाद। उसके बाद यहाँ पे फ्रेंड बताते हैं आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पे फ्रेंड आपका ओटीपी चले आता है। सिंपली आपको ओके पे क्लिक कर देना है। आपके मोबाइल और ईमेल पे फ्रेंड जो ओटीपी आता है दोनों में से कोई एक ओटीपी फ्रेंड यहाँ पे आपको दर्ज कर देना है। वैलिड पे क्लिक करेंगे, सिंपली वैलिड करेंगे, ओटीपी वेरिफिकेशन हो जाएगा आपका। ओके करेंगे फ्रेंड। उसके बाद यहाँ से आपको डिक्लेरेशन देना है, जैसा कैप्चा दिख रहा है फ्रेंड यहाँ पे टाइप करेंगे, री वेरीफाई पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। री वेरीफाई फ्रेंड जैसे आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने पूरा डिटेल्स खुल के जाता है। जो भी डिटेल्स फ्रेंड आपने फिल किया यहाँ से फ्रेंड आपको वेरिफिकेशन कर लेना है, टिक कर देना है, सभी में टिक कर देंगे फ्रेंड। उसके बाद आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर देना है। सिंपली सबमिट पे क्लिक करेंगे, कंफर्मेशन पूछेगा, एग्री पे क्लिक कर देंगे, एग्री पे क्लिक करेंगे। उसके बाद ओके के लिए पूछेगा, ओके पे क्लिक कर देंगे आप। ओके करने के बाद फ्रेंड देख सकते हैं आपका यहाँ पे रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो जाता है फ्रेंड। उसके बाद रजिस्ट्रेशन नंबर जनरेट हो जाता है। आपको फ्रेंड सिंपली इसको यहाँ से क्लोज कर देना है। उसके बाद फ्रेंड सिंपली आपको यहाँ से गो टू एप्लीकेशन में देखने के लिए फ्रेंड मिलता है सारा डिटेल, जो फिर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर जनरेट हो जाता है। आपको सिंपली यहाँ पे गो टू पे क्लिक करना है फॉर्म फिल करने के लिए फ्रेंड सिंपली इस पे क्लिक कर देंगे। इस पे क्लिक करेंगे, थोड़ा सा वेट करेंगे फ्रेंड, इसको हंड्रेड पुटने देंगे। उसके बाद फ्रेंड इस तरह से देखने के लिए फ्रेंड इंटरफेस मिलता है फ्रेंड। यहाँ से फ्रेंड आपको जो कि अपना जेंडर बताना है फ्रेंड, जो भी जेंडर है अपना जेंडर बता देंगे। सिटीजन यहाँ से फ्रेंड बता देंगे, सेलेक्ट कर लेंगे। डेट ऑफ बर्थ जो भी फ्रेंड वो आप यहाँ पे इस तरह से फिल कर देंगे। अपना कैटेगरी बताएंगे फ्रेंड आप किस कैटेगरी से आते हैं, जो भी कैटेगरी फ्रेंड वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद अपना यहाँ से फादर्स का नाम फिल करेंगे, मदर्स का नाम फिल करेंगे। नीचे आएंगे स्क्रॉल करके थोड़ा नीचे आएंगे फ्रेंड, यहाँ से आपको मैरिड स्टेटस बताना है फ्रेंड, अब मैरिड है सिंगल है जो भी है फ्रेंड वो आप यहाँ से बताएंगे। अनमैरिड है रिलीजन बताएंगे, हिंदू मुस्लिम क्या आते हैं वो सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद फ्रेंड आपको यहाँ से टेस्ट सिटी बताना होता है फ्रेंड, यहाँ से अपना टेस्ट सिटी बता देंगे कहाँ पे फ्रेंड आपको नियरेस्ट जो भी बेटर लगता है अपना एग्जाम सेंटर के लिए वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। आपको फ्रेंड यहाँ पे तीन ऑप्शन देखने के लिए फ्रेंड मिलता है, जो भी आपको फ्रेंड बेटर लगता है अपने अकॉर्डिंग फ्रेंड सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से फ्रेंड सेलेक्ट करके फ्रेंड आपको बता देना है। जो भी देख सकते हैं आपको ऑप्शन देखने फ्रेंड मिल जाएगा, आप अपने अकॉर्डिंग फ्रेंड जो भी आपको नियरेस्ट लगता है वो आप यहाँ पे फ्रेंड सेलेक्ट करेंगे, बताएंगे। एग्जाम सिटी फ्रेंड बताने के बाद आपको बैंक डिटेल्स यहाँ पे फिल करना है। आपका जो भी फ्रेंड अकाउंट नेम है वो यहाँ पे फिर फिल करेंगे। उसके बाद बैंक नंबर फिल करेंगे, अकाउंट नंबर यहाँ पे कंफर्म करेंगे। उसके बाद फ्रेंड यहाँ से नेम ऑफ अकाउंट होल्डर, यहाँ पे फ्रेंड कैंडिडेट का अकाउंट में जो भी नाम है वो यहाँ पे बताएंगे। बैंक का नाम क्या है फ्रेंड वो यहाँ पे फिल करेंगे। अकाउंट नंबर क्या है फ्रेंड बैंक का वो बताएंगे। बैंक आईएफएससी कोड वो यहाँ पे फ्रेंड आपको फिल करना है। एक्स सर्विसमैन है तो यस करेंगे, नहीं तो नो पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद फ्रेंड किसी भी तरह का जो आप स्पोर्टमैन है तो यस करेंगे, नहीं तो नो पे क्लिक कर देंगे। या कोई भी फ्रेंड आप सेंट्रल गवर्नमेंट सर्विस है तो यस करके बताएंगे, नहीं तो सिंपली नो पे क्लिक करेंगे और सारा डिटेल्स को अच्छी तरह से फिल करने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे आप। नेक्स्ट करने के बाद फ्रेंड आपका डाटा सेव हो जाता है फ्रेंड, सिंपली ओके कर देंगे। अगले स्टेप में फ्रेंड आपको एड्रेस फिल करना है, लाइन टू वन देखने के लिए फिर मिलता है। अपना प्रॉपर जो भी एड्रेस आता है फ्रेंड आधार कार्ड के अकॉर्डिंग या जो भी एड्रेस है अच्छी तरह से आप फ्रेंड दोनों में फिल करेंगे। कंट्री फ्रेंड यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। स्टेट क्या आता है फ्रेंड वो आप यहाँ से बताएंगे, जिस भी स्टेट से आप फॉर्म को फिल कर रहे हैं। डिस्ट्रिक्ट क्या है फ्रेंड वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद पिन कोड जो भी है फ्रेंड वो यहाँ पे फिल करेंगे। अगर दोनों फ्रेंड सेम एड्रेस है परमानेंट तो यस कर देंगे, फिर यहाँ पे फ्रेंड डिटेल्स फिल हो जाएगा। नेक्स्ट करेंगे।
अलग अलग है तो अलग अलग फिल करके नेक्स्ट करेंगे आप। नेक्स्ट करने के बाद फ्रेंड अगले स्टेप में फ्रेंड आपको क्वालिफिकेशन डिटेल्स फ्रेंड बताना है। यहाँ से फ्रेंड टेंथ क्लास का डिटेल्स बताएंगे, बोर्ड का नाम बताएंगे, आपने जिस भी बोर्ड से फ्रेंड आपने पास आउट किया, आपका जो भी बोर्ड है फ्रेंड वो बताएंगे यहाँ पे। उसके बाद किस साल फ्रेंड आपने पास किया, अपना पासिंग ईयर्स बताएंगे फ्रेंड। इंस्टीट्यूट का नाम, जिस कॉलेज में आपका एडमिशन था वो नाम बताएंगे फ्रेंड यहाँ पे। उसके बाद फ्रेंड यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है कि आपका परसेंटेज है, सीजीपीए जो भी वो आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। आपका टोटल मार्क्स फ्रेंड कितना आया था वो आप यहाँ पे बताएंगे, मैक्सिमम आपका कितना था आपको वो यहाँ पे फिल करना है, तो आपका फ्रेंड परसेंटेज ऑटोमेटिक फ्रेंड आपका निकल के आ जाएगा। इस तरह से फ्रेंड आपको बताना है, देख सकते हैं इस तरह से फ्रेंड आपको फिल करना है, आपका परसेंटेज यहाँ पे फ्रेंड निकल के आ जाएगा। उसी तरह से फ्रेंड अगर आपने इंटर किया हुआ तो यहाँ पे इंटर का डिटेल्स बताएंगे, नहीं तो छोड़ देंगे। उसके बाद फ्रेंड नीचे आएंगे सेम तरीके से आपको फ्रेंड यहाँ पे बताना है आईटीआई में फ्रेंड आपने क्या किया हुआ है वो चीज़ को बताएंगे। आईटीआई इलेक्ट्रीशियन है या फिर जो कि एनटीसी है, जो भी है फ्रेंड ट्रेड वो बताएंगे। उसके बाद इंस्टीट्यूट का नाम, किस कॉलेज से इंस्टीट्यूट से आपने पढ़ाई किया था आईटीआई का, सब्जेक्ट बताएंगे फ्रेंड, जो भी आपका सब्जेक्ट है उसमें से सब्जेक्ट का नाम बता देंगे, जैसे आपका इलेक्ट्रीशियन है या आपके पास मार्कशीट में जो सब्जेक्ट होगा वो आप यहाँ पे बता देंगे। मंथ ऑफ ईयर्स पासिंग बताएंगे फ्रेंड, किस साल फ्रेंड आपने पास किया तो वो आप यहाँ पे फ्रेंड फिल कर देंगे अपने अकॉर्डिंग अच्छी तरह से डिटेल्स को यहाँ पे फ्रेंड बताएंगे। इस तरह से मंथ आप सेलेक्ट कर लेंगे, आपका जो कि पासिंग मंथ और ईयर्स आ जाएगा। उसके बाद यहाँ से परसेंटेज है, सीजीपीए जो भी है वो फिल करेंगे। टोटल नंबर आप यहाँ पे बताएंगे कितना का आपका फ्रेंड प्राप्त हुआ है, कितना का आपका फ्रेंड एग्जाम हुआ है वो फिल करेंगे, परसेंटेज आपका यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद सिंपली सारा डिटेल्स को फिल करने के बाद सेवन नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे आप। अगले स्टेप में फ्रेंड आपको यहाँ से फोटो अपलोड करना है फ्रेंड, उसके बाद सिग्नेचर अपलोड करना है, टेंथ क्लास का सर्टिफिकेट या मार्कशीट अपलोड करना है, ट्वेल्थ का मार्कशीट सर्टिफिकेट अगर है तो आप जो डिटेल्स क्वालिफिकेशन लगाएं तो यहाँ पे अपलोड करेंगे, नहीं तो इसको छोड़ देंगे। उसके बाद फ्रेंड आपको अपलोड एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो आईटीआई का डिटेल्स फ्रेंड लगाए वो बताएंगे। उसके बाद यहाँ से कैटेगरी सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना है। यहाँ पे फ्रेंड क्लिक here पे क्लिक करेंगे, इस तरह से फ्रेंड आपको देखने को मिलता है ड्रॉप का। आपको फ्रेंड यहाँ पे साइज भी देखने को मिल जाएगा सभी का। जैसे आप क्लिक here पे क्लिक करेंगे तो इसी जगह पे साइज मिलेगा। 50 से 100 केबी के बीच में फ्रेंड आपको अपलोड करना है फोटो, और डॉक्यूमेंट्स का साइज फ्रेंड अलग होगा। यहाँ पे जब आप क्लिक करेंगे तो देखने को फ्रेंड मिल जाएगा। डॉक्यूमेंट्स का साइज फ्रेंड 100 से 1 एमबी के बीच में जेपीजी पीडीएफ फाइल में आप अपलोड कर सकते हैं, चल जाएगा। सिंपली क्लिक करेंगे, ड्रॉ पे क्लिक करेंगे, आपका फाइल ओपन हो जाएगा। यहाँ पे अपलोड चूज फाइल पे क्लिक करेंगे, ओके कर देंगे, यहाँ पे अपलोड हो जाएगा, क्लोज कर देंगे। अपलोड करने के बाद फ्रेंड देख सकते हैं यहाँ पे आपको व्यू का ऑप्शन देखने को मिलता है। व्यू पे क्लिक करके एक बार आपको फ्रेंड देख लेना है। उसके बाद स्क्रॉल करके नीचे आएंगे, नीचे आएंगे फ्रेंड यहाँ से आपको ऑनलाइन मोड पे चूज कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे फ्रेंड सभी में आपको डिक्लेरेशन दे देना है, अच्छी तरह से डिक्लेरेशन दे देंगे सभी में। डिक्लेरेशन देने के बाद जैसा कैप्चा दिख रहा है यहाँ पे फ्रेंड जो कि कैप्चा को फिल करेंगे, प्रीव्यू कर लेंगे। उसके बाद फाइनल सबमिट पे आपको क्लिक करना है। प्रीव्यू करने के बाद फ्रेंड फाइनल सबमिट पे क्लिक करते एग्री करना है फ्रेंड। एग्री करने के बाद फ्रेंड थोड़ा सा वेट करना है। उसके बाद फ्रेंड आपको यहाँ से रिडायरेक्ट कर देता है फ्रेंड पेमेंट पे। तो पेमेंट करने के लिए फ्रेंड बहुत ही इजी है फ्रेंड, आपको सिंपली यहाँ पे देख सकते हैं यूपीआई का ऑप्शन देखने को मिलता है या फिर डेबिट कार्ड, नेट बैंकिंग, जो भी बेटर लगता है कर सकते हैं। अगर यूपीआई आईडी है तो फ्रेंड उसके थ्रू पेमेंट कर सकते हैं, या फिर क्यूआर कोड है तो सिंपली आपको यहाँ पे देख सकते हैं क्यूआर कोड वाले ऑप्शन को चूज करेंगे, पे नाउ पे क्लिक करेंगे, आपके सामने क्यूआर कोड जनरेट होकर फ्रेंड आ जाता है। आपको फ्रेंड सिंपली यहाँ पे जो कि क्यूआर कोड को स्कैन करना है और अपने फोन के माध्यम से पेमेंट करना है। पेमेंट करने के बाद दस सेकंड वेट करेंगे, आपको वापस से रिडायरेक्ट कर देगा होम पेज पे। वहां से फ्रेंड आपको फाइनली रिसीविंग मिल जाएगा और उसको डाउनलोड करके फ्रेंड आप रख लेंगे। तो फ्रेंड ये फ्रेंड कंप्लीट प्रोसेस था ISRO S C के लिए जो फॉर्म भरने का फ्रेंड। आई होप कि फ्रेंड वीडियो आपको अच्छा लगा। फ्रेंड वीडियो अच्छा लगा तो फ्रेंड एक लाइक करके बताएं, चैनल पर नहीं तो जरूर सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you so much watching this video friend, मिलते किसी नेक्स्ट वीडियो में।